जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है इस इंपॉर्टेंट एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो के अंदर। दोस्तों अगर आपकी FD की इनकम है, आपकी मेन इनकम दोस्तों FD के है, उसके ऊपर आपको ब्याज आता है। आपको पता होगा ढाई लाख से ज़्यादा इनकम के ऊपर आपको ITR भरनी मैंडेटरी है, चाहे आपका टैक्स बनता है नहीं बनता है, टीडीएस कटा है नहीं कटा है। इसके साथ में दोस्तों अगर आपकी कोई पेंशन की इनकम है तो भी हमको ITR 1 भरनी होती है। तो बेसिकली FD की इनकम से हमें चेक करने से पहले आपको पता होगा हमें फॉर्म छब्बीस A S, twenty six A S check करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसके साथ में ही A I S annual information statement भी हमें चेक करनी है। सबसे पहले फॉर्म 26 ए एस चेक करेंगे दोस्तों। यहाँ पे ई फाइल के अंदर जाना है, income tax return में जाना है, व्यू फॉर्म 26 ए एस पे क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों हमें कन्फर्म पर क्लिक करना है। कन्फर्म पर क्लिक करने के बाद में I agree पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है, व्यू टैक्स क्रेडिट के ऊपर क्लिक करना है। तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा दोस्तों। आपको असेसमेंट ईयर 23-24 सेलेक्ट करना है, व्यू एज HTML करना है और व्यू और डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप ये डेटा नीचे लेके जाएंगे थोड़ा सा, तो यहाँ पे ये देखिए जितने भी आपके टैक्स काटे होंगे पार्ट ए के अंदर यहाँ पे आ जाएगा कि आपको इतने रुपए का टीडीएस आपका किसी ने काटा था और वो आपकी इनकम आई है। पार्ट बी के अंदर आपका इनकम तो FD की आएगी बेसिकली, लेकिन जहाँ पर आपने दोस्तों फॉर्म 15 जी एच दिया था तो आपका टीडीएस यहाँ पे नहीं कटा जाएगा। तो बेसिकली यही दो चीज़ें होती हैं जहाँ पे आपका टीडीएस कटा जाता है। तो हमें दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इस हमारे जो क्लाइंट को FD की इंटरेस्ट आई है, तो जैसे ही हम इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको दोस्तों पता होगा यहाँ पे प्लस का निशान आता है, तो 194 ए का जो सेक्शन है वो FD के इंटरेस्ट की ही बात करता है। तो ये देखिए दोस्तों इसको 49,879 का इंटरेस्ट आया है FD की इनकम का, मतलब FD पे इतने रुपए की इनकम आई है और 4996 आपको पता होगा 10% टीडीएस काट लिया जाता है, तो इतने रुपए का टीडीएस इनका काट लिया गया है। तो हमें मेक श्योर करना है कि दोस्तों कम से कम इतनी इनकम तो हमें दिखानी ही पड़ेगी और एक्चुअल इनकम जो आपको ज़्यादा लगती है तो आप वो भी दिखा सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, income tax के पोर्टल पर फिर से आ जाएंगे। सर्विसेज में आने के बाद में एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट AIS पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे AIS के ऊपर क्लिक करना है। ये देखिए FY, यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर आता है, यहाँ पे 23-24 नहीं करना है आपको, यहाँ पे 22-23 करना है असेसमेंट ईयर जो फाइनेंशियल ईयर सॉरी। उसके बाद में AIS यहाँ पे जो है TIS पे क्लिक करना है, टैक्स पेयर इंफॉर्मेशन समरी। तो जैसे आप दोस्तों यहाँ पे देखेंगे तो ये देखिए सेविंग का ब्याज, जितने भी बैंक थे उनके सेविंग का ब्याज आपको यहाँ आ जाएगा। इंटरेस्ट फ्रॉम डिपॉजिट FD का ब्याज आपका यहाँ आ जाएगा। बिजनेस रिसिप्ट कोई है और परचेज ऑफ टाइम डिपॉजिट, मतलब उन्नीस लाख पचपन हज़ार रुपये की FD करवाई गई थी जहाँ पे 49,947 का आपको इंटरेस्ट आया था और ये सेविंग का ब्याज आया था। आप क्लिक करके डिटेल के अंदर जा सकते हैं, देख सकते हैं, एक एक अकाउंट आपको वहाँ पे दिखा देंगे कि कौन सी FD से कितना ब्याज आया था, और आपको लगता है कि इन्फॉर्मेशन सही नहीं है तो वहाँ पे आप फीडबैक भी दे सकते हैं। हमारी अगर ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन सही है तो हम दोस्तों फाइल नाउ पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे फाइल नाउ आपको नहीं दिख रहा है तो ई फाइल में जाके income tax return में जाकर के फाइल income tax return को भी हम क्लिक कर सकते हैं। अब हमें असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है, तेईस चौबीस होगा। ऑनलाइन हम ITR भरने वाले हैं दोस्तों, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। स्टार्ट न्यू फाइलिंग पर आपको क्लिक कर देना है, इंडिविजुअल पर क्लिक करके कंटिन्यू करना है। फॉर्म हमें ITR 1 करना है, प्रोसीड विद ITR 1 करना है, लेट्स गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। आपकी इनकम ढाई लाख से ज़्यादा है तो ये सेलेक्ट करें, अदरवाइज अदर्स पे सेलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक कर दें दोस्तों। तो इसके बाद में देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरह की इन्फॉर्मेशन शो कर जाएगी, personal information, income, total income और आपकी डिडक्शंस और आपका tax paid, total tax liability, इतने इन्फॉर्मेशन आपको भरनी है। बहुत ही ईजी सा फॉर्म होता है ITR 1 का। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जैसे हम जाएंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे आपकी प्रोफाइल के अंदर आपका नेम, आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पे डालनी पड़ेगी। इसके बाद में ये देखिए नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे पूछा जाएगा। अगर आपको कोई पेंशन या सैलरी की इनकम आती है तो आप सेलेक्ट कर लें central government, state government, otherwise simply others पर क्लिक कर दें। टाइम से रिटर्न भर रहे हैं तो वन थर्टी नाइन वन आएगा दोस्तों। इकतीस जुलाई के बाद भरेंगे तो वन थर्टी नाइन फोर आएगा। भरी हुई ITR को रिवाइज करना चाहते हैं तो वन थर्टी नाइन फाइव आएगा। इसके बाद में आपको नीचे कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। न्यू टैक्स में स्लैब में जाना चाहते हैं तो यस करें, अदरवाइज नो पर क्लिक करें। जितने भी बैंक अकाउंट है दोस्तों आप यहाँ पे अपने ऐड कर लें, एटलीस्ट वन अकाउंट ऐड करके आपको यहाँ पे सेलेक्ट फॉर refund कर लेना है। इसके बाद में कंफर्म पर क्लिक कर दिया है तो ये कॉलम हमारा कंफर्म हो गया है दोस्तों। अब ग्रॉस टोटल इनकम, ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है दोस्तों। कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, आप सिंपली स्किप द क्वेश्चन करके आप आगे बढ़ सकते हैं। अब हमें क्या होगा दोस्तों, सैलरी की इनकम डालनी है। मैं मान के चलता हूं कि आपको थोड़ी बहुत अगर पेंशन की इनकम आती है, पेंशन की इनकम नहीं आती तो ये छोटा सा दो तीन मिनट, दो मिनट का जो जो आप स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। अगर मान लो दोस्तों आपको तीन लाख रुपए की पेंशन मिली तो सिंपली आपको यहाँ पे ऐसे पेंशन की इनकम डाल देनी है और कुछ भी आपको नहीं डालना है। पचास हज़ार रुपये की स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको मिल जाएगी, चाहे पेंशन हो या सैलरी हो, और आपको सेव पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों सैलरी की इनकम आपकी हो गई है। हाउस प्रॉपर्टी अगर आप होम लोन का छूट लेना चाहते हैं तो भी आप इजीली ऐड ब्रेकअप पे जाकर के यहाँ पे हाउस आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड करके ऐड करके दोस्तों यहाँ पे इंटरेस्ट की इनकम आप डाल सकते हैं। तो हमारी होम लोन की छूट हमने नहीं लेनी है, हमने पेंशन की इनकम डाल दी है। अब बात आती है इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। दोस्तों income tax पिछले साल आपको refund मिला था, आपने हज़ार रुपये मांगे, एक हज़ार पचास आए, तो पचास रुपये का जो income tax एक्स्ट्रा मिला है refund का वो आपका इंटरेस्ट होता है, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। इंटरेस्ट फ्रॉम डिपॉजिट, अगर आपके पोस्ट ऑफिस में कोई इंटरेस्ट है तो वो यहाँ पे आ जाएगी दोस्तों। इसको एडिट करना है तो दो सौ एक रुपये हमारा नहीं है, ये पहले कोई पुराना डेटा उठा रहा होगा हमारा दोस्तों। ए I S T S में आपको दिखाया गया था कि जो हमारा इंटरेस्ट है फोर नाइन एट सेवन नाइन है, तो फोर नाइन एट सेवन नाइन हमारा जो इंटरेस्ट है वो हम यहाँ पे डाल देंगे फोर नाइन एट सेवन नाइन। इसके बाद में हम यहाँ पे सेव कर देंगे।
तो दोस्तों हमारा ये हमारा इंटरेस्ट है FD का सेव हो गया है। इसके बाद में होम अदर सोर्स कोई इनकम है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स के अंदर आपको सेविंग का ब्याज डालना पड़ता है, तो ऐड अनदर करेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों सारा कुछ पूछ रहा है, do you have interest from saving bank account, तो हमने यस करना है। हमारा दोस्तों यहाँ पे अगर पैंतालीस सौ रुपये सेविंग का ब्याज आ रहा है तो हम यस कर देंगे। FD का ब्याज आ गया है, और भी कोई इनकम है तो आप सिंपली यस कर देंगे, अदरवाइज कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो हमारी पेंशन या सैलरी की इनकम आ गई, होम लोन का इंटरेस्ट ले लिया और FD का इंटरेस्ट और सेविंग बैंक का इंटरेस्ट ले लिया। दोस्तों पैंतालीस सौ रुपये है, दस हज़ार रुपये तक आप सेक्शन एट्टी टी टी ए के अंदर छूट ले सकते हैं। एग्जाम्प्ट इनकम है, कोई पी पी एफ का इंटरेस्ट है या ऐसी कोई इनकम है जो आपकी Income Tax में टैक्स नहीं लगता है तो यहाँ ले लेंगे, अदरवाइज कन्फर्म पर क्लिक कर देंगे। अब हमें टोटल डिडक्शन पर आ जाना है दोस्तों। हमें दोस्तों किसी भी तरह की कोई छूट लेनी है सिंपली तो यहाँ पे यस नो कर देंगे, अदरवाइज स्किप द क्वेश्चन करके हम यस कर देंगे। अब हमें दोस्तों टोटल डिडक्शन हमारी जीरो है, कोई छूट लेना चाहते हैं तो सिंपली उस पर ऐड कर देंगे। जैसे एटी टी टी ए के अंदर हमारा आपको बताया पैंतालीस सौ रुपये सेविंग का ब्याज हमने वहाँ दिखाया था, तो पैंतालीस सौ रुपये हमारा सेविंग का ब्याज है। ये वार्निंग देगा, कोई दिक्कत नहीं, आप ऐड कर दीजिए। इसके बाद में दोस्तों आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद में सिंपली कन्फर्म पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों टैक्स पेड में आना है, जितना आपका कोई टीडीएस कटा होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, टीडीएस सैलरी में ऊपर आ जाएगा, सैलरी के अलावा यहाँ आ जाएगा। इसके अलावा दोस्तों हमारा टीडीएस ज़्यादा कटा हुआ था तो ये देखिए शो डिटेल में जाएंगे, हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने टीडीएस कम काटा हुआ है तो हमने जितना काटा हुआ था उसको क्लिक करके एडिट करेंगे। कुछ डिटेल यहाँ पे आपकी आ रही है। फाइनेंशियल टैक्स डिडक्शन ईयर दोस्तों दो हज़ार यहाँ पे आपका बाईस तेईस आना चाहिए, बाईस क्यों दिखा रहा है यहाँ पे वैसे तो। और आपका जितना भी ग्रॉस रिसिप्ट विद कितने रुपए की आपको FD आई है, उनचास फोर नाइन एट सेवन नाइन, आप फोर नाइन एट सेवन नाइन यहाँ पे ले लेंगे। टैक्स कितना डिडक्ट हुआ दोस्तों आपका, टैक्स हमारा फोर नाइन नाइन सिक्स डिडक्ट हुआ है, तो हम यहाँ पे फोर नाइन नाइन सिक्स लेकर के सेव कर देंगे। मतलब आपका दोस्तों अगर यहाँ पे एक नीचे एक और चीज़ आ रही थी दोस्तों फोर नाइन नाइन सिक्स, अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको वो बता रहा था कि कितना टीडीएस का आपने यहाँ पे क्लेम करना है, तो नीचे भी फोर नाइन नाइन सिक्स आपको यहाँ पे ले लेना है ताकि इतने रुपए का टीडीएस क्लेम आपको मिल जाए। तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका इतना टीडीएस आपका यहाँ पे कई बार तो ऑटोमेटिक उठा लेगा, नहीं उठाता तो आप मैनुअली डाल सकते हैं, कोई चिंता की बात नहीं है दोस्तों। अब नीचे आएंगे, टोटल टैक्स लाइबिलिटी में आएंगे, हमारा टैक्स लाइबिलिटी कितना बनता है ये सारा कैलकुलेट कर देगा इनकम के हिसाब से। अब हमें कन्फर्म करना है। इसके बाद में नीचे आके दोस्तों प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो ये बता रहा है you are eligible for refund of five one two zero. आपका दोस्तों जितना भी टीडीएस यहाँ पे काटा गया था वो आप यहाँ पे refund ले सकते हैं, आपका refund आ जाएगा। अब आपको प्रीव्यू रिटर्न करना है, आप अपनी रिटर्न चेक कर सकते हैं। यहाँ पे टिक लगाने के बाद में प्रोसीड टू प्रीव्यू करेंगे, जो भी डाटा भरा है दोस्तों वो सारा का सारा यहाँ पे शो कर जाएगा। इसके बाद में प्रोसीड टू वैलिडेशन पर जाएंगे, कोई कमी होएगी तो आपको ये बता देगा, अदरवाइज वैलिडेशन सक्सेसफुल हो चुका है। प्रोसीड टू वेरिफिकेशन जाएंगे, ई वेरीफाई नाउ पे जाएंगे, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। आधार ओटीपी दोस्तों हमने यहाँ पे जनरेट करना है।
कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर हम यहाँ पे I agree करके जनरेट आधार ओटीपी करेंगे तो दोस्तों वो आधार ओटीपी वहाँ हमारा चला जाएगा। ये जाने के बाद में हमें वैलिडेट पर क्लिक करना है। फिर ये बोलेगा कि are you sure to want to submit this return, हाँ जी हम इस रिटर्न को सबमिट करना चाहते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप FD की इंटरेस्ट हो, पेंशन की इनकम हो या अदर इनकम कोई भी हो आपकी, ITR 1 बड़े ही ईजी स्टेप से भर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों हमें लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ा दें। इस इन्फॉर्मेटिव को वीडियो को दोस्तों उन सभी लोगों में शेयर करें जिनकी FD की इनकम है, अदर सोर्स की इनकम है, ITR 1 भरना चाहते हैं। Thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग this video. जय हिंद, जय भारत।